Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जेके पीएससी को लेके, जो भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। जेके पीएससी में न्यू वैकेंसी काफ़ी निकल के आई हुई है, कौन-कौन उनमें अप्लाई कर सकता है, ये सब इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट के ए एस वालों के लिए, अब मैं बात करूं के ए एस के लिए अप्रॉक्सीमेटली आपके कितने डेज़ बचे हुए हैं, नियर अबाउट आपके 60 डेज़ बचे हुए हैं, बट हम 50 डेज़ का टारगेट लेके अब चलेंगे। 50 डेज़ में जहाँ पे बात करें कौन सी चीज़ें आपको अवॉइड करनी है और प्रीलिम्स को पास करने के लिए आपको क्या-क्या फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है, जो भी आपका कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट रहेगा। देखिए प्रीलिम्स अभी आपको 50 डेज़ में तो कोई भी जो आप बोलो कि 50 डेज़ में कैसे क्रैक करें, ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो सकता। प्रीलिम्स अभी आपका जो भी क्रैक होगा वो आपकी जो पढ़ाई की हुई है उसी के नॉलेज पे होगा और उसी के बेसिस पे होगा। और कौन सी चीज़ें आपको अवॉइड करनी है अभी, अभी मैक्सिमम जहां आप टाइम यूटिलाइज कर रहे हो किसी एक टॉपिक पे, उस टाइम को आप स्किप कर लीजिए। अभी आपको न्यू टॉपिक की एडिशन करने की कोई भी नीड नहीं है, यानी कि अभी तक आपने जितना भी पढ़ा हुआ है बस उसी पे कंसंट्रेट, उसी पे फोकस करिए, आपका प्रीलिम्स जो ज़रूर बन जाएगा। प्रीलिम्स में अप्रॉक्सीमेटली आपके 200 में से अराउंड बात करें 95 में प्लस माइनस 15 आप कर सकते हो, आपका कट ऑफ इसी रेंज में बे कर, बेरी करता है कैटेगरीज के साथ, ठीक है, इससे आगे पीछे आपका नहीं रहेगा। उसके बाद बात करें अवॉइड आपको सबसे पहले जो आपका टाइम जहाँ पे ज़्यादा ज़ाया हो रहा है, जैसे कि अगर आप notes क्रिएटिविटी अब कर रहे हो उनको रोक लीजिए। अगर आपको लगता है आप और कहीं प्लेटफॉर्म में अपना टाइम ज़्यादा लगा रहे हो ऑनलाइन में, वहाँ पे अभी आप रोक लीजिए। अब 50 डेज़ में आपने सबसे पहले हर एक सब्जेक्ट को आप फाइव फाइव डेज़ में डिवाइड कर लीजिए, यानी कि आपका जो भी आपने सब्जेक्ट रखे हैं हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफिक, इकोनॉमिक्स और साइंस, 5 सब्जेक्ट लेके चलते हैं। हर सब्जेक्ट को 5-5 दिन दे दीजिए, 25 दिन हो गए। उसके बाद सी सेट और इंग्लिश जो आपका रहेगा कंप्रीहेंशन, ये दोनों आप इन्हीं के साथ 5 दिन में 2 आवरली पर डे करते रहोगे, ये भी आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि 25 डेज़ में आपका एक शिफ्ट पूरा हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आप क्या करोगे, नेक्स्ट 25 जो आपके दिन रहेंगे उनमें आपने फर्स्ट 5 दिन में 2 सब्जेक्ट, जैसे आपने हिस्ट्री और जियोग्राफी ले लिया, 5 दिन में वो ख़त्म करना है, फिर नेक्स्ट 5 दिन में 2, फिर नेक्स्ट 5 दिन में 2, यानी कि आपके पास बचेंगे 10 डेज़। फिर उसके बाद इंक्लूडिंग आपके जो 5 5 डेज़ हैं, आपके पास अभी जो 50 डेज़ है, हर 50 डेज़ के 2-2 दिन, यानी कि 25 आपने मॉक टेस्ट इसके लगाने हैं।
और इसी तरीके से आपने हर मॉक टेस्ट को एनालिसिस करना है, कहाँ पे लैक करा, और मॉक इस तरीके से लगाना है जैसे एग्ज़ाम हॉल में बैठे हो। और सबसे बड़ी बात बात करें जहाँ पे एग्ज़ाम आपने लगाना है जब, और उसकी पूरी की पूरी आपने कैलकुलेशंस करके देखनी है, उसका एनालिसिस करना है कहाँ पे लैक कर रहा है और कहाँ पे नहीं, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किस पैटर्न पे आए थे, उन पैटर्न्स को अंडरस्टैंड करके उन टॉपिक्स की जो न्यू अपडेटेड डिटेल्स हैं वो आपको लेनी है। क्योंकि जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो आपके करंट पार्ट के हिस्टोरिकल लिंक जो होते हैं, कल्चर के साथ लिंक होते हैं, एथिक्स के साथ जो लिंक होते हैं, उस पैटर्न में आपको क्वेश्चंस आते हैं, तो वो आपको करना है। और करंट पार्ट पर अभी आप फोकस कर सकते हो। करंट में जैसे स्टैटिक्स में रहता है, जैसे अब जो सर्वेस होते हैं, इकोनॉमिकल जो टर्म्स आती हैं, वो सब टर्म्स पे आप स्टडी कर सकते हो। तो ये चीज़ें आपको करनी है। अब मैं बात करूँ जो न्यू वैकेंसी है वो किसके रिगार्डिंग है और कौन-कौन उनमें अप्लाई कर सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। तो जी आ जाएगा फ्रेंड्स, जहाँ पे बात करें filling up of the post of medical officer in health and medical education department. Health and medical education department में जो कुछ वैकेंसी है मेडिकल ऑफिसर की, तो ये आपका जो इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन की बात करें JKPSC की तरफ से, जो आप ग्यारह आठ से लेके छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। आपके लिए काफ़ी बढ़िया ये वैकेंसी जो आई हुई है। इसके लिए रिटर्न की डेट सतारह नाइन यानी कि सेवनटीन सितंबर को रखी गई है। पे लेवल नाइन रखा गया है। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपकी एम बी बी एस या आपने recognise graduation graduate medical qualification आपके पास होनी चाहिए। ओपन मेरिट की एक सौ तेईस, एस सी बीस, एस टी पच्चीस, सोशल कास्ट दस, ए एल सी और आई बी दस, आर बी ए पच्चीस, पी एस पी दस, ई डब्ल्यू एस चौबीस, टोटल दो सौ सैंतालीस। एज आपकी चालीस साल ओपन मेरिट की, पी एच सी की बताली, S C, S T, social caste, A L C, I B, R B A तरतालीस, इन सर्विस कैंडिडेट की फोर्टी सर्विसेज आपकी होनी चाहिए। इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और बात करें जो आपकी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है ब्लाइंडनेस और लो विजन के लिए दो vacancy, deaf and hard hearing के लिए दो, लोकोमोटर के लिए दो, उसके बाद इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के लिए दो, मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए दो। डोमिसाइल आपके पास यूटी Jammu Kashmir का होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। थाउजेंड रुपीज़ आपकी जर्नल की फ़ीस और रिजर्व की पाँच सौ फीस रखी गई है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए।